Hello guys, welcome back to my channel Escalate Academy, educating India in lucid way. मैं रूपाली गुप्ता यहाँ पर आपको soil mechanics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करा रही थी जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और आने वाले हमारे SSC एग्जाम्स के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और गाइज, अगर आप हमने प्रीवियस सेट किया था उसमें हमने 20 क्वेश्चन को किए थे, आगे हम लोग अपना सेट 2 स्टार्ट करते हैं। और गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन से। आइए देखते हैं question number 1। A soil sample is having void ratio of 0.5 and its porosity shall be close to। अभी प्रीवियस ईयर के जब अभी क्वेश्चन हमने किए थे तो उसमें भी हमने डिस्कस किया था कि पोरोसिटी और वॉइड रेशियो का क्या फॉर्मूला होता है और उसमें क्या रिलेशन होता है। ठीक है, तो जैसा कि हमने बताया था इसका वॉल्यूमेट्रिक रिलेशन भी बताया था और इन दोनों में क्या रिलेशन होता है वो भी बताया था। तो जो पोरोसिटी यहाँ पे बात की जा रही है, आपको पोरोसिटी बताना है और आपको ई गिवन है, वॉइड रेशियो आपको गिवन है 0.5। तो पहले हम देख लेते हैं इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो पोरोसिटी अगर वॉल्यूमेट्रिक वॉल्यूम के टर्म में देखें तो क्या होता है, ये volume of void upon total volume. आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, अभी प्रीवियस सेट में इस तरह का डायरेक्ट क्वेश्चन भी आया था। और वॉइड रेशियो देखते हैं क्या होता है हमारा, volume of voids upon volume of solid. ठीक है, और रिलेशन इसका क्या होता है हमारा, n equal to, ये हमारा porosity n equal to E 1 plus E void ratio के टर्म में। और अगर आप वॉइड रेशियो की बात करें तो क्या होता है यहाँ पे n 1 minus n। मैंने बताया था कि यहाँ से आप यहाँ निगेटिव साइन होता है तो यहाँ n porosity है, नेगेटिव नेगेटिव आप इससे याद कर सकते हैं इसको, यहाँ पे पॉजिटिव साइन होता है। अब क्वेश्चन में आपको वॉइड रेशियो गिवन है, ई की वैल्यू आपको गिवन है, तो यहाँ इस फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप कर देंगे और हमें आंसर मिल जाएगा। तो ये 0.5 वॉइड रेशियो गिवन है अपॉन 1 प्लस 0.5। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हमारा 0.33। तो ये परसेंटेज के टर्म में पूछा गया है तो इंटू 100 कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा 33%। तो here right answer will be D। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The effective stress strength parameter of a soil are C। यहाँ पे आपको सी की वैल्यू गिवन है 10 kilo pascal and phi यहाँ पे क्या है, angle of internal friction 30। Then the shear strength on a plane inside the saturated soil mass at a point where normal stress is, यहाँ पे normal stress given है आपको 300 kilo pascal and pore water pressure, ये क्या है, U की वैल्यू भी गिवन है 150 किलो पास्कल will be. तो यहाँ पे आपको क्या बताना है, effective shear strength parameter soil का आपको सब गिवन है, तो आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि जो इसकी शेयर स्ट्रेंथ होगी वो क्या होगी। तो आप लोगों ने कुलम्स इक्वेशन पढ़ी होगी, तो ये क्या होता है, shear strength equal to C plus Sigma bar tan phi. तो यहाँ पे सिग्मा बार क्या है हमारा, इफेक्टिव स्ट्रेस। तो इफेक्टिव स्ट्रेस का भी फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। इफेक्टिव स्ट्रेस क्या होता है हमारा, total stress minus pore water pressure. तो यहाँ पे आपको वैल्यूज़ गिवन है, सी की वैल्यू गिवन है जो कि 10 किलो पास्कल है, phi angle of internal friction भी गिवन है। तो आप ये वैल्यू पुटअप करेंगे और आपको डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं इसका वैल्यू पुटअप करते हैं, इसमें C 10 plus ये हमारा इफेक्टिव स्ट्रेस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये normal stress minus pore total normal stress minus pore water pressure भी गिवन है 150 एंड tan phi, phi की वैल्यू कितनी गिवन है 30। तो आप जब इसको सॉल्व कर लेंगे, अब SSC में आपको कैल्सी तो अलाउ होगा नहीं, तो आपको वैल्यूज़ tan 30 की, tan sin 30 की सारी वैल्यूज़ याद होनी चाहिए जिसको आप इजीली सॉल्व कर लें। और इसके नियरेस्ट भी आप आंसर बताएंगे तो आप आंसर इसमें देख सकते हैं कि क्या आएगा। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो आ जाएगा 96.6 किलो पास्कल। तो here right answer will be B। ठीक है, आपको SSC के लिए जो वन लाइनर जितने भी फॉर्मूलेज हैं, क्वेश्चंस हैं, वैल्यूज़ हैं, वो सारी याद होनी चाहिए, जिससे आपको बिना क्वेश्चन ऑप्शन देखे ही आप उसको मार्क कर सके। जैसे अब प्रीवियस सेट में हमने किया था तो आपको ऑप्शन देखने की ज़रूरत नहीं होती थी, डायरेक्ट वो क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जा रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the pores of soil are completely full of air only the soil is said to be. अब देखिए ये भी आपका डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन आ गया। तो इसमें क्या था कि आपको टू फेज और थ्री फेज अगर डायग्राम पता है तो आप इसको डायरेक्ट ही और बिना ऑप्शन देखे ही आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी अगर आपको हम टू फेज डायग्राम से समझाते हैं कि ये क्या होता है, इसमें क्वेश्चन में गिवन है pores of soil are completely full of air only. तो फुल ऑफ एयर मतलब यहाँ पे सिर्फ एयर है और ये हमारा सॉलिड, सॉलिड्स तो कॉमन होगा ही, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ड्राई सॉइल। ऐसे ही सैचुरेटेड सॉइल के केस में क्या होता है, सैचुरेटेड सॉइल के केस में हमारा यहाँ पे क्या होता है, वाटर, और ये होता है हमारा सॉलिड। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड सॉइल। ठीक है, और थ्री फेज डायग्राम में क्या होता है कि इसमें एयर भी होता है, वाटर भी होता है और सॉलिड्स होते हैं, या पार्शली सैचुरेटेड सॉइल भी उसको हम लोग बोलते हैं। तो here right answer will be D. देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, सिर्फ लैंग्वेज थोड़ी सी चेंज कर देते हैं। और ये क्वेश्चन अभी हमने प्रीवियस जो सेट करा था उसमें भी दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं question. The void ratio of a soil sample having a porosity of 0.32। अब देखिए ये भी डायरेक्ट फॉर्मूले पे क्वेश्चन आया है, तो इसमें पोरोसिटी की वैल्यू आपको गिवन है n equal to 0.32 and moisture content of 25% will be. तो आपको मॉइस्चर कंटेंट जो है W की वैल्यू भी इस क्वेश्चन में गिवन है, बट आपसे पूछा क्या गया है, वॉइड रेशियो ई की वैल्यू पूछी गई। तो ये आपको कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने वाटर कंटेंट दे दिया है। आपको वॉइड जब पोरोसिटी पता है तो आप डायरेक्ट वॉइड रेशियो का फॉर्मूला लगा के उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। आपको ई निकालना है, तो अभी हमने फॉर्मूला बताया था क्या होता है, N1 minus N, ठीक है। जब आप ये फॉर्मूला लगाएंगे तो आपको डायरेक्ट वैल्यू इसकी मिल जाएगी। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू हम पुटअप कर देंगे 0.32 अपॉन 1 माइनस 0.32। तो यहाँ पे ई की वैल्यू हमें मिल जाएगी कि ई की वैल्यू ई कितना आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप इसको सॉल्व करिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या आया, डायरेक्ट फॉर्मूले पे वैल्यू है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A loose uniform sand with rounded grain has effective grain size of 0.05 centimetre. अब यहाँ पे इफेक्टिव ग्रेन साइज दिया हुआ है। इस तरह का क्वेश्चन 2015 में भी आया था, जिसमें आपसे पूछा गया था कि जो इफेक्टिव ग्रेन साइज होता है इसको किससे डिनोट करते हैं, तो ऑप्शन में था D30, D60, D10 इस तरीके से। तो जो अगर इफेक्टिव साइज़ की बात की जा रही है, इफेक्टिव ग्रेन साइज़ की, तो इसको हम लोग डिनोट करते हैं D10 से। आपको ये चीज़ याद रखना है। तो यहाँ पे D10 की वैल्यू आपको गिवन है 0.05 सेंटीमीटर, ठीक है। आपको क्या फाइंड करना है, coefficient of permeability of sand is. तो यहाँ पे आपको कोफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी के की वैल्यू फाइंड करना है। परमेबिलिटी को के से डिफाइन करते हैं। तो इसके लिए आपको जब D10 की वैल्यू पता हो, परमेबिलिटी पूछी गई है, तो आपको एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है एलन हेजन फॉर्मूला। एलन हेजन का फॉर्मूला होता है, इसको आपको याद करना है। तो इसके फॉर्मूला क्या होता है, रिलेशन होता है K permeability K equal to C D10 square. ये बहुत छोटा सा फॉर्मूला आपको याद करना है। और सी की वैल्यू यहाँ पे क्या होगी, 100 होगी। अगर आपको इफेक्टिव साइज सेंटीमीटर में गिवन है तो इसकी वैल्यू 100 होगी, और अगर इफेक्टिव साइज आपको mm में गिवन होता तो इसकी वैल्यू हम लोग 1 लेते हैं, ठीक है। तो आप इस फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हैं, permeability equal to 100 D10 square. तो इसकी वैल्यू पुटअप कर देंगे और हमें आंसर मिल जाएगा 100 इंटू आपको वैल्यू गिवन है D10 की 0.5 स्क्वायर, और ये हमारा आंसर आ जाएगा 0.25 सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। आपको परमेबिलिटी की यूनिट भी पता होना चाहिए, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, वन लाइनर क्वेश्चन की परमेबिलिटी की यूनिट क्या होती है। तो here right answer will be A. Next question देखते हैं, यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Geological cycle for the formation of soil is. अब यहाँ पे जियोलॉजिकल साइकिल की बात की जा रही है। जब सॉइल स्टार्टिंग में सॉइल आप पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको जियोलॉजिकल साइकिल ही बताया जाता है कि सॉइल का फॉर्मेशन कैसा होता है, ठीक है। तो इसके लिए हम ऑप्शन देख लेते हैं, upheaval, transportation, deposition, weathering, Next है weathering, upheaval, transportation, deposition. Next है हमारा transportation, upheaval, weathering, deposition and last option is weathering, transportation, deposition and upheaval. तो जब सॉइल का फॉर्मेशन होता है तो आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे पहले उसमें क्या होता है। तो सबसे पहले हमारा उसमें वेदरिंग प्रोसेस होता है। जब वेदरिंग प्रोसेस होता है तभी हमारा जो पेरेंट रॉक होगी या रॉक होगी उसका क्या होगा, डिग्रेडेशन स्टार्ट होगा। वो धीरे धीरे छोटे छोटे पार्टिकल्स में अपघटित होना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो उसको हम लोग बोलते हैं डिग्रेडेशन ऑफ रॉक। तो वो हमारा वेदरिंग से होता है। तो वेदरिंग भी दो तरीके से होती है, एक होती है हमारी फिजिकल वेदरिंग और एक होती है हमारी केमिकल वेदरिंग। तो फिजिकल में क्या होता है कि कोई भी फिजिकल एजेंट जैसे विंड हो गया, वाटर हो गया, कोई भी जो एजेंट है हमारे फिजिकली जो उस पर इफेक्ट करेंगे उसकी वजह से जो डिग्रेडेशन होगा उसको हम लोग फिजिकल वेदरिंग बोलेंगे। और केमिकल वेदरिंग में क्या होगा, जैसे कोई हमारी पेरेंट रॉक है उसमें हमारे ढेर सारे मिनरल्स रहते हैं, तो जब वो मिनरल्स रहते हैं और वो हमारा टेम्परेचर और सन का सब इफेक्ट पड़ता है तो उसकी वजह से भी उस पर डिग्रेडेशन स्टार्ट हो जाता है, तो वो वहीं पे जाके डिग्रेडेट हो जाती है। तो वेदरिंग सबसे पहले जो प्रोसेस होता है वेदरिंग, जो रॉक होगी, रॉक से सॉइल बनती है, तो सबसे पहले रॉक अपघटित होना स्टार्ट होगी, तब जाके दूसरे प्रोसेस होंगे। तो आपको पहला प्रोसेस इसका याद रखना है वेदरिंग। तो पहला ये हो गया हमारा वेदरिंग। नेक्स्ट क्या होगा, जब वेदरिंग हो जाएगी उसके बाद उसको ट्रांसपोर्टेशन होगा। ट्रांसपोर्टेशन मतलब वो एक जगह से दूसरी जगह पे जाएगी, तो उसके लिए भी हमारे बहुत सारे एजेंट होते हैं, जैसे रिवर हो गया, वाटर हो गया, या फिर ओशन के थ्रू सॉइल का होता है, जैसे मरीन डिपॉजिट होता है, ग्लेशियर के थ्रू सॉइल इधर उधर जाती है, ठीक है। तो उसमें जो हमारे फिजिकल एजेंट के थ्रू सॉइल का ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो नेक्स्ट जो प्रोसेस हो जाएगा ट्रांसपोर्टेशन, और ट्रांसपोर्टेशन होने के बाद उसका नेक्स्ट होता है डिपोजिशन। डिपोजिशन में क्या होगा, उसमें वो अब जब रिवर से मान लो आपको गंगा में जो सॉइल है वो क्या होता है, वो बह के एक जगह से दूसरी जगह पे जाके इकट्ठा होती है। जब उसको प्लेन सरफेस मिलती है तो वहाँ जाके वो क्या हो जाता है, डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है। डिपॉजिट होता है जिसकी वजह से वो डिपोजिशन प्रोसेस होता है। नेक्स्ट होता है अपहीवल। अब जब अर्थ का मूवमेंट होता है तो सॉइल क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह पे जाती है, तो उसको हम लोग अपहीवल बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा हो जाएगा करेक्ट प्रोसेस होगा सॉइल फॉर्मेशन का, वेदरिंग, ट्रांसपोर्टेशन, डिपोजिशन और अपहीवल। तो here right answer will be D. Next question देखते हैं। Pick up the incorrect statement from the following. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, तो पहले हम लोग स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। इसमें स्टेटमेंट्स क्या हैं। पहला स्टेटमेंट देखते हैं, well graded coarse grained soil can be compacted to a very high density as compare to fine grained soil. तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है। जो well graded coarse grained soil होता है उसको हम लोग कॉम्पैक्ट करते हैं very high density compare to fine grained soil. जैसे कि आप लोगों ने जब प्रॉक्टर टेस्ट पढ़ा होगा तो प्रॉक्टर जब कॉम्पैक्शन पढ़ते हैं, कॉम्पैक्शन क्या होता है, जिसमें एक्सपल्जन ऑफ एयर होता है, ठीक है। जो एयर वॉइड, जो वॉइड्स में हमारी एयर भरी रहती है, तो जब कॉम्पैक्शन प्रोसेस करते हैं तो वो एयर उस वॉइड से निकल जाती है सॉइल के, तो उसको बोलते हैं हम लोग कॉम्पैक्शन, ठीक है। और कंसोलिडेशन में क्या होता है, expulsion of pore water प्रेशर होता है, पोर वाटर जो निकलता है उसमें से सॉइल पार्टिकल से। तो यहाँ पे कॉम्पैक्शन की बात हो रही है, तो जो हमारा आपने पढ़ा होगा प्रॉक्टर टेस्ट, यहाँ पे क्या होता है मॉइस्चर कंटेंट और यहाँ पे होता है ड्राई डेंसिटी। तो ये अगर ये हमारा ऐसा ये ग्राफ बनता है, कुछ याद आ रहा होगा इस ग्राफ को देख के। तो यहाँ पे ये होता है OMC, optimum moisture content, और इधर ये होता है ड्राई डेंसिटी। तो जैसे कि आपने अभी देखा वेल ग्रेडेड जो ये फाइन ग्रेन सॉइल के लिए है और ये हमारी कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए है। तो कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए क्या होता है, हाई हमारा compacted to a high density as compare to fine grain, इसको ज़्यादा कॉम्पैक्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, dry density decreases water after attaining optimum moisture content. तो आपने ये भी डायग्राम देखा होगा कि जो ड्राई डेंसिटी होती है क्या होती है, डिक्रीज करती है आफ्टर अटेनिंग मॉइस्चर कंटेंट। ये आपने ग्राफ सिंपल सा एक छोटा सा ग्राफ है, आपने ऐसा पढ़ा होगा, ये हमारा OMC होता है। तो जब ड्राई डेंसिटी अचीव कर लेती है तो धीरे धीरे क्या होता है, ये डिक्रीज करने लगता है ग्राफ इधर, ठीक है। तो ये जो सेकंड ऑप्शन है वो भी हमारा सही है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, By compacting at a high enough water content we can produce soil at 100% saturation। तो ये ऑप्शन जो है हमारा ये गलत है। इसमें एक जीरो एयर वॉइड लाइन या फिर 100% सैचुरेशन लाइन भी होती है, जो कि हम लोग वाटर कंटेंट के बेस पे उसको हम लोग जो हाईली कॉम्पैक्ट करके उसको अचीव नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है हमारा सी है। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, ठीक है, क्योंकि इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। For a cohesive soil with increasing compactive effort the optimum moisture content. अभी हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया, सेम वही क्वेश्चन फिर से पूछ लिया गया है उसी लैंग्वेज में। तो यहाँ पे कोहेसिव सॉइल की बात की जा रही है, तो जब इंक्रीजिंग कॉम्पैक्टिव इफर्ट, जब हम कॉम्पैक्टिव इफर्ट बढ़ाएंगे तो क्या होता है, ये ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, ये यहाँ पे ये होगा, ये ऐसा और ये ऐसा, ठीक है, कॉम्पैक्टिव इफर्ट बढ़ाने से। तो क्या हो रहा है कि जो वाटर कंटेंट है, यहाँ पे वाटर कंटेंट होता है और ये उधर होता है ड्राई डेंसिटी। तो जो वाटर कंटेंट है वो क्या हो रहा है यहाँ पे, जब हम कॉम्पैक्टिव इफर्ट बढ़ा रहे हैं वो डिक्रीज़ कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, option increases decreases remain constant is zero। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी, डिक्रीजेस, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे जैसे जैसे कॉम्पैक्टिव इफर्ट बढ़ाएंगे तो ये वाटर कंटेंट जो है, ये अगर W1 है, ये W2 है, ये W3 है, तो W2 is less than W1 और W3 is less than W2। Next question देखते हैं। For routine consolidation test in laboratory the thickness of specimen is.
देखते हैं इसमें ऑप्शन, आपको अब पता होना चाहिए कंसोलिडेशन जो टेस्ट करते हैं वो हम लोग कैसे करते हैं। तो इसको हम लोग एक और नाम से भी बोलते हैं ऑडियोमीटर टेस्ट या फिर स्टैंडर्ड ऑडियोमीटर टेस्ट। तो जो इसको हम लोग लैब में परफॉर्म करते हैं, तो इसके लिए जो स्पेसिमेन होता है इनिशियली जो इसका साइज़ होता है वो हमारा 20 mm होता है, आपको ये याद रखना है। और इसका जो डायल होता है वो जो स्पेसिमेन जब हम लोग उसमें फिल करते हैं सॉइल को, तो वो होता है 60 mm, ये भी आपको याद करना है, ठीक है। तो इसके लिए आपको कंसोलिडेशन टेस्ट पूरा पता होना चाहिए, तब आप जाके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। और आपको सॉइल का स्पेसिमेन जो थिकनेस जो होती है उसको ये भी याद करना, थिकनेस क्या होगी इसकी 20 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If voids of soil mass are full of air only the soil is termed as। अभी ये क्वेश्चन मैंने सॉल्व किया टू फेज डायग्राम समझा के, तो आप इसका आंसर जो है आप हमें कमेंट सेक्शन में करेंगे। देखा होगा आपने 17 में भी क्वेश्चन आया, 15 में भी आया और ये 2009 में भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप इसको आंसर करिएगा हमारे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The rate of consolidation, option देखते हैं, increases with decrease in temperature, increases with increase in temperature, is independent of temperature, all of the above। तो यहाँ पे अभी कंसोलिडेशन मैंने बताया था क्या होता है। कंसोलिडेशन क्या होता है, जब एक्सपल्जन ऑफ एयर होता है हमारा, कंसोलिडेशन की बात कर रहे हैं, जब एक्सपल्जन ऑफ पोर वाटर होता है हमारा सॉइल वॉइड से, तो उसको हम लोग बोलते हैं कंसोलिडेशन। कॉम्पैक्शन में क्या होता है, एक्सपल्जन ऑफ एयर होता है, ठीक है। तो इसमें पूछा गया टेम्परेचर के टर्म में क्या रिलेशन होता है, तो अगर हम टेम्परेचर के टर्म में बात करें तो यहाँ पे जो इसका आंसर हो जाएगा वो increases with increase in temperature, right answer क्या हो जाएगा बी। और इसका रीज़न क्या होगा, जैसे कि आपको पता है जब लिक्विड में क्या होता है, जब अगर टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे लिक्विड में तो इसकी विस्कोसिटी क्या होती है, डिक्रीज़ करेगी, ठीक है। ज़्यादा रेजिस्टेंस जो होता है वो कम ऑफर करता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है विस्कोसिटी उसकी डिक्रीज़ करती है। अब जब विस्कोसिटी अगर डिक्रीज़ करेगी तो जो हमारी परमेबिलिटी है, परमेबिलिटी क्या होती है, ईज ऑफ फ्लो, ठीक है, जितनी ईजिली वो उसमें वाटर फ्लो कर जाएगा, तो फ्लो करने की जो कैपेसिटी है सॉइल में वो बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब जो परमेबिलिटी है, अगर विस्कोसिटी कम होगी तो उसकी जो परमेबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और जब परमेबिलिटी बढ़ जाएगी तो उतनी ही जल्दी कंसोलिडेशन प्रोसेस क्या होगा, रेट ऑफ कंसोलिडेशन भी बढ़ जाएगा। तो टेम्परेचर इसीलिए इस तरीके से उस पर अफेक्ट कर रहा है, तो increases with increase in temperature, right. Next question देखते हैं। Unconfined compressive strength test is undrained test, drained test, consolidated undrained test, none of the above। तो यहाँ पे जो है ये भी आपको ऑप्शन आपको क्वेश्चन देख के ही इसका आंसर पता चल जाना चाहिए। आप लोगों ने ट्राइएक्सियल टेस्ट पढ़ा होगा सॉइल में, तो जो ट्राइएक्सियल टेस्ट में एक स्पेशल केस होता है, तो जो अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं वो हमारा अनड्रेन टेस्ट होता है, ठीक है। ये अनड्रेन टेस्ट होता है और इसमें जो सेल प्रेशर होता है वो हमारा होता है 0, ठीक है। इसमें हम लोग सेल प्रेशर अप्लाई नहीं करते। नॉर्मली जब ट्राइएक्सियल टेस्ट करते हैं तो उसमें सेल प्रेशर अप्लाई करते हैं, बट इस केस में अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट में हम लोग सेल प्रेशर अप्लाई नहीं करते हैं, ये सिर्फ हमारा अनड्रेन टेस्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The relation between coefficient of consolidation, time factor, drainage path and time T is given by. अब ये भी डायरेक्ट फॉर्मूले पे क्वेश्चन है। आपने कॉम्पैक्शन कंसोलिडेशन चैप्टर पढ़ा होगा तो आपने ये फॉर्मूला ज़रूर पढ़ा होगा। इसका फॉर्मूला सिंपल सा होता है, ये पहला ही ऑप्शन जो है वो इसमें सही है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है CV equal to D square TV upon T। तो यहाँ पे CV क्या, वही consolidation, coefficient of consolidation, D हमारा ड्रेनेज पाथ, TV क्या है टाइम फैक्टर, और T क्या है हमारा टाइम। तो इस तरीके से ये हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर ए। आपको डायरेक्ट फॉर्मूला पता होगा तो आप डायरेक्ट इसको टिक कर सकते हैं, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं इस क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The unit of coefficient of consolidation. देखिए अब इसमें यूनिट पूछी गई है तो छोटे छोटे जैसे कोई हमने बताया अभी परमेबिलिटी की यूनिट पता होना चाहिए, छोटे छोटे रिलेशन पता होना चाहिए। तो इस तरीके से कोफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन की यूनिट भी आपको पता होनी चाहिए। इसकी यूनिट क्या होती है, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड। तो here right answer will be C. Next question देखते हैं। एंड गाइज अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Optimum moisture content is obtained from. देखिए अभी हमने बताया था जब हम प्रॉक्टर टेस्ट की बात कर रहे थे तो उसको ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट जब ये ग्राफ बनाया था ड्राई डेंसिटी और मॉइस्चर कंटेंट के बीच में ये ग्राफ जो बनता है, तो ये जो है हम लोग प्रॉक्टर जो टेस्ट होता है उसी से हम लोग इसको फाइंड आउट करते हैं। तो ऑप्शन देखने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट सही आंसर पे ही नज़र जानी चाहिए टाइम को बचाने के लिए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड प्रॉक्टर टेस्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The effective size of particle of soil is denoted by. देखिए 2015 में क्वेश्चन आया है। अभी हमने एलन हेजन फॉर्मूला डिस्कस किया था। एलन हेजन फॉर्मूला क्या होता है, जिसमें परमेबिलिटी इक्वल टू क्या होता है CD10 square. तो यहाँ पे D10 क्या था हमारा, effective size of the soil particles या soil grain, effective grain size भी इसको बोलते हैं। तो इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, D10 से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा ए। वहाँ पे भी हमने डिस्कस भी किया था, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा A, effective size of particle is denoted by D10। Next question देखते हैं।
Which of the following soil has uniformity coefficient of more than 10। तो इसकी वैल्यू भी आपको पता होना चाहिए। यूनिफॉर्मिटी कोफिशिएंट पहले क्या होता है, CU की वैल्यू जो होता है ये होता है हमारा D60 by D10। और एक और हमारा होता है कोफिशिएंट ऑफ कर्वेचर, इसकी वैल्यू क्या होती है D30 square upon D60 into D10। तो वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए जो इसकी वैल्यू होती है CC की, वो लाई करती है 1 से लेके 3 के बीच में। और जो यहाँ पे CU की वैल्यू होती है वो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन में, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया है। तो uniformity coefficient for more than 10, तो जो मोर देन 10 होता है ये हमारा वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए होता है। आपको ये याद रखना है, वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए CU की वैल्यू मोर देन 10 होती है। और ये अगर सैंड, ये मेनली क्या होता है CU की वैल्यू अगर ग्रेवल के केस में ये होता है मोर देन 4, ठीक है, ये ग्रेवल के केस में होता है मोर देन 4, और सैंड के केस में ये इसकी वैल्यू होती है more than 6। Well graded soil के लिए मोर देन 10। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Uniformity coefficient of filter sand is represented by. देखिए ये फॉर्मूला डायरेक्ट पूछ लिया गया, अभी हमने ये फॉर्मूला आपको बताया प्रीवियस क्वेश्चन में। क्या होता है D60 by D10। तो ऑप्शन देख लेते हैं, D50 D5 ऐसा कुछ होता ही नहीं सॉइल में, D50 D10 भी ये भी कुछ नहीं होता है। तो इधर right answer will be D, D60 by D10। कुछ क्वेश्चन देखिए 17 में एक क्वेश्चन पूछा गया और डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया, तो आपको इन सब क्वेश्चन पे टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना। विद इन 10 सेकेंड क्वेश्चन पढ़ना और उसको आंसर टिक कर देना है, क्योंकि सॉइल में नंबर ऑफ क्वेश्चन ये SSC में नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, तो आप अगर एक क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम वेस्ट करेंगे वन लाइनर पे, तो जिसमें आपको सॉल्व करना रहेगा तो उसके लिए फिर आपके पास टाइम नहीं बचेगा, आप सारे क्वेश्चंस नहीं अटेम्प्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The coefficient of compressibility of soil is the ratio of. अब कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी क्या होता है इसका भी देखिए आपको फॉर्मूला डायरेक्ट पूछा गया है। कोफिशिएंट ऑफ जो कंप्रेसिबिलिटी होती है उसको हम लोग AV से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये क्या होता है हमारा change in void ratio upon change in stress. तो नॉर्मल जो हमारा यहाँ पे void ratio, change in void ratio की बात की गई, इसमें भी क्या हो रहा है, तो इसको हम लोग स्ट्रेन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ऑप्शन देखते हैं यहाँ पे, stress to strain, strain to stress, stress to settlement, rate of loading to that of settlement. तो here right answer will be strain to stress. Stress तो यहाँ पे है ही है, और यहाँ पे जो वॉइड रेशियो है उसको हम लोगों ने स्ट्रेन के टर्म में डिफाइन किया है। Void ratio, change in void ratio, change in void ratio हमारा भी क्या हो जाएगा, जो वॉइड्स में चेंजेस आ रहे हैं हमारे, तो इसलिए यहाँ पे स्ट्रेन टू स्ट्रेस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Coefficient of active earth pressure for cohesionless soil is given by, आपको ये फॉर्मूलेज याद होने चाहिए, active earth pressure, passive earth pressure, soil at rest, जो भी रिटेनिंग वॉल जो उसमें होता है, जब रिटेनिंग वॉल पता है क्या होता है, जब सॉइल उसमें रिटेन करती है तो उसके लिए जो स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसमें active earth pressure और पैसिव अर्थ प्रेशर दोनों ही लगते हैं। तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, इसको हम लोग लिखते हैं Ka से, और इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है 1 minus sine phi upon 1 plus sine phi। और पैसिव का क्या होता है हमारा 1 प्लस साइन फाई और अपॉन 1 माइनस साइन फाई। आपको याद करने का एक आसान सा तरीका है, आप पैसिव अर्थ प्रेशर की बात कीजिए तो यहाँ पैसिव का मतलब पॉजिटिव से लीजिए और यहाँ पे पॉजिटिव साइन, बस आप एक याद रखिए, दूसरा ऑटोमेटिक ही याद हो जाएगा, दूसरे के लिए आपको इतना दोनों याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ एक्टिव की बात की जा रही है तो ऊपर नेगेटिव होगा, पैसिव के केस में याद रखिए कि यहाँ पे पॉजिटिव होता है, ठीक है, पी से पॉजिटिव याद रखिए। तो here right option will be B। तो यहाँ पे भी हमने 20 नंबर ऑफ क्वेश्चंस लिए थे जो उसको हमने सॉल्व कर लिया। एंड गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Thank you guys, thank you so much.